हेलो एवरीवन, आज है सेवन्थ फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन दमदार कंपनियों के बारे में जिसमें अभी गिरावट चल रही है। पहला है HDFC assets management company, जिसको हम HDFC AMC के नाम से भी जानते हैं। दूसरा है Dmart. Dmart के शेयर में भी गिरावट है, हल्की सी ही सही, लेकिन आज के दिन में गिरावट है, जबकि HDFC AMC में चार परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट आज के दिन में देखने को मिली है। और तीसरा शेयर फार्मा से जुड़ा है और यहाँ पर भैया हाहाकार मचा है। लुपिन का शेयर है ये, पौने आठ परसेंट की गिरावट है और आठ सौ पांच रुपए पर आ चुका है और एक साल का सबसे बड़ा लो इसने बना दिया है। वीडियो में डिस्कस करेंगे इन तीनों कंपनियों के बारे में और ये भी बातचीत करेंगे कि मौके बन रहे हैं कि नहीं खरीदारी के, और बन रहे तो कहां पर है। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करेंगे हम HDFC assets management company के साथ, और ये आज टूटा है, पिछले एक महीने में दस परसेंट तक की गिरावट दिखा चुका है। दो हज़ार पाँच सौ रुपये से टूटकर नीचे आया है, इससे पहले भी दो हज़ार एक सौ चालीस पे गया, फिर से तेज़ी दिखा दी और अभी उससे भी नीचे जा चुका है। ये पिछले एक साल में अगर देखा जाए तो पिछले एक साल में यहाँ पर पच्चीस परसेंट की गिरावट है। तीन हज़ार तीन सौ रुपये से ये लगातार टूट रहा है, लगातार टूट रहा है, भयंकर गिरावट चल रही है यहाँ पर। तीन हज़ार तीन सौ रुपये तक ये शेयर चला गया था, लेकिन उसके बाद अगर देखें तो ये फ्री फॉल कह सकते हो। थोड़ा सा भी सपोर्ट बनता है, ऊपर भागता है, उससे बड़ी गिरावट दिखाता है, थोड़ा सा भी ऊपर भागता है उससे बड़ी गिरावट दिखाता है ये। ये लेकिन अगर हम दस साल का ग्राफ देखें HDFC AMC का, अगर हम दस साल का अगर हम ग्राफ देखते हैं तो डेटा उसका अवेलेबल नहीं है, क्योंकि अगर हम देखें तो दो हज़ार अठारह से डेटा इसका अवेलेबल है। तेज़ी बनी थी, टूट गया था कोरोना काल में दोबारा, फिर तेज़ी बनी थी, अच्छी खासी तेज़ी बनी थी, लगता था कि रिकवरी लौटेगी, लेकिन दोबारा भयंकर गिरावट अभी यहाँ पे चल रही है। लार्ज कैप शेयर है, पचास हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स की बात करें उससे पहले प्रमोटर की अगर हम बात करें तो बहुत बड़ी होल्डिंग प्रमोटर के पास है, और प्रमोटर है HDFC limited, fifty two point sixty two percent की होल्डिंग है प्रमोटर के पास और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। एफ आई और म्यूचुअल फंड की अच्छी खासी होल्डिंग है और दोनों ने बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी है दिसंबर क्वार्टर में जब ये टूट रहा था। टेन पॉइंट फिफ्टी फोर परसेंट की होल्डिंग एफ आई के पास है, one point ninety eight percent mutual fund के पास है। हालांकि इंश्योरेंस कंपनी ने हाथ नहीं डाला है यहां पर। HDFC AMC की मैं बात करूं तो पचास परसेंट लोग कहते हैं बेचो और भाग जाओ, जबकि पचास परसेंट लोग कहते हैं खरीदो। तो यार ये इतना टूटने के बावजूद भी अभी भी लोगों का भरोसा यहाँ पे नहीं लौट रहा है। HDFC AMC की मैं बात करूं तो इनके देखो रेवेन्यू अच्छे नहीं है और ये दिक्कत है अभी।
1500 करोड़ के रेवेन्यू आज भी 1800-1900 करोड़ पर आपको झूलते हुए नजर आ रहे हैं, 2017 में थे। और जहां तक बात है प्रॉफिट्स की, तो हालांकि प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट जरूर है, 550 करोड़ का जो प्रॉफिट हुआ करता था अब वो 1325 करोड़ है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से प्रॉफिट थोड़ा कम है यार, थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट इनको होना चाहिए। और दिसंबर क्वार्टर में भी अगर हम देखें तो 360 करोड़ का ही प्रॉफिट हुआ है, जो कि कोई उतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। और यही वजह है कि अभी भी शेयर प्रेशर में है कि रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए हैं इनके। यहाँ पर देखा जाए तो पी रेशियो 36-37 का है, जो कि महंगा है। शायद आज की गिरावट के बाद शायद थोड़ा और कम हो जाए इसका पी रेशियो, लेकिन हाँ महंगा जरूर है ये। सेक्टर पी 27-28 का है, 62% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो यहाँ पर। और मेरी भी बाइंग की रिकमेंडेशन रहेगी HDFC AMC में, क्योंकि देखो मुझे लगता है कि कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है वो सेक्टर दमदार है, इन्वेस्टमेंट वाला सेक्टर है ये। और लोग देखो म्यूचुअल फंड हो गया, एसआईपी हो गया, लोग खरीदारी करेंगे यहाँ पर। लेकिन ये चीज़ भी है कि समय समय पर और नए और बड़े प्लेयर्स भी आएंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो कई सारी ऐप्स वगैरह निकल कर आई है, स्मॉल केस हो गई, और भी कई सारी ऐप्स निकल कर आई है जहां पर आपको अलग पोर्टफोलियो मैनेजर मिल जाते हैं। तो HDFC ऐसा नहीं है कि कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम कर रहा है ये, और भी कई सारे बड़े प्लेयर्स इस सेक्टर में घुस चुके हैं और इनकी वजह से कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि जो बड़े प्लेयर्स हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। लेकिन देखो यार, समय के साथ लोग और ज़्यादा आएंगे। अब एफडी वाला कल्चर गया, ठीक है, अब लोग फिक्स डिपॉजिट कभी नहीं कराएंगे। लोग भैया डेफिनेटली म्यूचुअल फंड्स हो गए, एसआईपी हो गई, यहाँ पे लोग ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करेंगे आने वाले दौर में। और अभी धीरे धीरे लोग सीख रहे हैं stock market के बारे में, तो लोग खुद से भी इन्वेस्ट करेंगे और बाकी थोड़ा सा पैसा जो है वो एसआईपी और म्यूचुअल फंड के थ्रू भी करेंगे। रीज़न ये है कि देखो टैक्स बेनिफिट भी कई सारे मिलते हैं अगर आप यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं तो कई सारे, तो वो चीज़ भी यहाँ पर थोड़ा बहुत मैटर करेगा। तो देखो HDFC AMC की मैं बात करूँ, जहाँ तक मुझे लगता है कि यहाँ से हर गिरावट में खरीदारी के मौके हैं। किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स मत खरीदना, लेकिन हर सौ रुपए की गिरावट में मुझे लगता है कि यहाँ पे एक थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड करने के मौके ज़रूर बनेंगे। दूसरा जो शेयर है वो है एवेन्यू सुपरमार्ट, जिसको हम Dmart भी कहते हैं। यहाँ पर गिरावट है आज के दिन में, थोड़ी सी ही सही लेकिन गिरावट है, चार हज़ार पैंसठ पे आ चुका है और ये मुझे शेयर अच्छा लगता है, लेकिन यहाँ पर गिरावट बहुत ज़्यादा गर्मा चुकी है। पिछले एक महीने की मैं बात करूँ तो पिछले एक महीने में चौदह परसेंट की गिरावट है। टूटा, फिर तेज़ी भी अगर दिखाई तो वापस टूट गया, ये वापस तेज़ी दिखाई वापस वहीं पे आ गया। इवन एक साल का अगर मैं आपको ग्राफ दिखाने की कोशिश करूं तो पिछले एक साल में एवेन्यू सुपरमार्ट के शेयर में चालीस परसेंट का ग्रोथ जरूर है, लेकिन पाँच हज़ार तीन सौ रुपये तक शेयर चला गया था ये।
अब वापस टूट रहा है, लगातार टूट रहा है, तो ये अच्छा संकेत इनके लिए भी नहीं है। लार्ज कैप शेयर है, ढाई लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम्स भी अच्छे खासे हैं, प्रमोटर के पास भी बहुत बड़ी होल्डिंग है, पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग सिर्फ प्रमोटर लेकर बैठे हैं, nine point forty four percent F I के पास है, six point twenty three mutual fund, zero point forty one insurance company. तो ज़्यादातर पब्लिक के पास कुछ है ही नहीं, ठीक है। बड़े बड़े फंड हाउसेज नहीं बड़ी क्वांटिटी यहाँ पे खरीद ली है। और प्रमोटर है भैया राधा कृष्ण दमानी, यहाँ पर सबसे बड़े प्रमोटर है और उन्हीं की ये कंपनी है। और इक्कीस परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करके चलो यहाँ पर। देखो मैं मानता हूँ कि Dmart बहुत ही बेहतरीन कंपनी है और देखो अभी कोरोना की वजह से ना लोग बाहर थोड़ा बहुत कम निकल रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे चीज़ें नॉर्मल होती जाएगी लोग जाएंगे, मॉल्स में जाएंगे, शॉपिंग करेंगे, रोज़मर्रा की चीज़ों को खरीदेंगे। इनका जो रेवेन्यू और बिजनेस है वो समय के साथ बढ़ने वाला है, वो बल्कि कम नहीं होने वाला है। इवन दिसंबर 2021 में इनका जो रेवेन्यू था वो अब तक का सबसे हाईएस्ट था, 9,200 करोड़ का इनका रेवेन्यू था। और जहाँ तक प्रॉफिट की बात है, 550 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट था इनका। तो कंपनी के प्रॉफिट बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, कंपनी के रेवेन्यू भी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। और Dmart में जब भी गिरावट आई है सिर्फ और सिर्फ खरीदारी का ही मौका बना है। इससे पहले भी गिरावट हम देख चुके हैं, लेकिन जब भी आई है एक बढ़िया बाउंस बैक इसने दिखाया है। तो मैं यही कहूँगा, अगर टूटेगा मौके बनेंगे बाइंग के, और उस मौके को छोड़ना नहीं चाहिए। तीसरा शेयर है लुपिन का शेयर है। इसमें तो भैया आज भयंकर गिरावट, साढ़े सात परसेंट टूट चुका है, आठ सौ छह रुपये पर आ चुका है ये। और राकेश झुनझुनवाला जी का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट लुपिन में भी है। इनके दो बड़े इन्वेस्टमेंट है, एक टाइटन और दूसरा लुपिन। एक महीने में लुपिन बारह परसेंट तक टूट चुका है, साढ़े नौ सौ रुपये से अब आठ सौ रुपये पर आ चुका है ये, इतनी गिरावट है। इवन एक साल की भी बात करूं मैं तो चौबीस परसेंट की गिरावट है, एक हज़ार दो सौ पचास पे था ये, टूट गया। इवन एक साल का सबसे बड़ा लो बना दिया है इसने। अगर मैं तीन साल की बात करूं तो पिछली बार जब कोरोना आया था तो उस वक्त लुपिन का जो शेयर था वो साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास गया था, लेकिन दोबारा बढ़िया तेज़ी बनी थी। अब बहुत बड़ी गिरावट चल रही है और इस गिरावट में मुझे लगता है कि मौके ज़रूर होंगे लुपिन को लेकर। गिरावट की जो सबसे बड़ी वजह है वो इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स, रिजल्ट्स का उतना ज़्यादा वेलकम नहीं हुआ है, हालांकि जो एक्सपेक्टेड था उतना नहीं हुआ है। एक्सपेक्ट ज़्यादा था या मार्केट ने कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्ट कर लिया था कि अच्छे आएंगे, लेकिन नतीजे है वो एवरेज आए। हालांकि अच्छे ही हैं, बुरे नहीं हैं। जो इनका सेलिंग है वो अब तक का सबसे हाईएस्ट है, चार हज़ार एक सौ साठ करोड़ का इन्होंने सेल किया है, जो पहले, जो पिछले साल चार हज़ार करोड़ का था, मतलब उतना बड़ा नहीं, लेकिन हाँ ग्रोथ ज़रूर है। ग्रोथ आई है प्रॉफिट्स में, पाँच सौ पैंतालीस करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ है, जो बहुत बड़ा प्रॉफिट है, क्योंकि पिछले साल, सॉरी पिछले क्वार्टर में इनको इक्कीस सौ करोड़ का लॉस हुआ था और पिछले साल चार सौ पैंतीस करोड़ का प्रॉफिट था। तो अभी का वक्त में जो रिजल्ट्स है वो एवरेज है, अच्छे कह सकते हो आप इसको। शेयर होल्डिंग में प्रमोटर ही बहुत बड़ी होल्डिंग है, forty six point fifty three, F I mutual fund insurance company तीनों के पास बहुत बड़ी क्वांटिटी है, बहुत बड़ी है। Fifteen point twenty eight percent की होल्डिंग एफ I के पास है।
13.26% की holding mutual fund, 11.36 insurance company, बहुत बड़ी होल्डिंग ये तीनों ही लेकर बैठे हैं। एलआईसी के पास भी 8.39% की होल्डिंग है और इसमें भी भैया इन promoter, FIs, mutual fund, insurance company के पास इतनी सारी होल्डिंग है। साथ में भैया राकेश झुनझुनवाला की भी अलग से बहुत बड़ी होल्डिंग लुपिन में भी है, तो उस चीज़ को याद रखिए। यहाँ पर लुपिन देखो कंपनी अच्छी है, कंपनी बुरी नहीं है, अच्छी कंपनी है ये, लेकिन अभी थोड़ी सी गिरावट है। 32 का इसका पी है, जबकि अभी आज की गिरावट के बाद थोड़ा और कम हो जाएगा इसका पी रेशियो, तो थोड़ा और सस्ते कीमत पर लुपिन मिल ही रहा है। 49% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, डरने वाली बात यहाँ पर नहीं है और मेरे हिसाब से डरने वाली बात उतनी ज़्यादा नहीं है लुपिन में। अच्छी कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है, तीनों कंपनियों के ऊपर नज़र रखिए। तो, लेकिन एक चीज़ साथ में जोड़ना चाहूँगा कि मेरी राय ये नहीं है कि जाके खरीद लो, लेकिन हाँ नज़र रख सकते हो और हर गिरावट में खरीदारी के मौके आपको मिलेंगे। यहाँ पर किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स मत खरीदना, लेकिन पैसा थोड़ा बहुत बचा के रखो। खरीदारी करने की शुरुआत यहाँ से आप कर सकते हो, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। वीडियो को यहीं पे एड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और तीनों कंपनियों में से आपको कौन सी कंपनी पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.